नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भारत भूषण है, आप देख रहे हो JCB COMPUTER। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपके पास कोई भी Epson printer का हेड है, आप उसको किस तरह से चेक कर सकते हो कि वो आपका हेड है Short है या वर्किंग है या डैमेज है। ये सब इस वीडियो में आज आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, हम इधर से शुरू करेंगे। जो ये वाली है ये फर्स्ट लेग होगी और इस वाली होगी ये लास्ट वाली होगी। फ्रेंड, जो इस साइड से होती है वो नेगेटिव होती है फ्रेंड, और जो इस साइड से फर्स्ट होती है फ्रेंड, वो जो हमारे Transistor होते हैं यहाँ पर ये वाली लेग होती है फ्रेंड, जो हमारी फर्स्ट वाली होती है, दोनों सेम एक ही होती है फ्रेंड। अब बताता हूँ अगर आपने हेड को चेक करना है तो किस तरह करना है। सबसे पहले मैं बताता हूँ आपने अगर आपका हेड है वो Short है, आपने किस तरह से चेक करना है फ्रेंड। सबसे पहले फ्रेंड आपने अपना Multimeter लेना है और उस पर बजर पे सेट कर लेना है। उसके बाद आपने अपने Multimeter से एक लेग इस साइड रखनी है और एक साइड एक यहाँ पे रखनी है। फ्रेंड, यहाँ पर बिल्कुल जीरो आनी चाहिए, ये कहीं और लग गई है। अगर हम इस तरह से चेक करेंगे तो बिल्कुल यहाँ पर कोई भी वैल्यू नहीं आएगी फ्रेंड। अगर यहाँ पर कुछ भी वैल्यू आ जाती है तो उस हेड को यूज़ मत करना। अगर आप हेड यूज़ कर लोगे तो तुरंत ही आपका जो बोर्ड है डेड हो जाएगा, Short हो जाएगा। यहाँ पर कोई भी वैल्यू नहीं आनी चाहिए फ्रेंड। और इसी तरह इस साइड से फर्स्ट और सेकंड लेग पे आप चेक करोगे, यहाँ पर भी वैल्यू नहीं मिलनी चाहिए फ्रेंड। इस साइड से फिर आपने एक लेग इधर रखनी है और इस साइड से सेकंड लेग रख यहाँ पे रखनी है। जो सेकंड लेग होती है इस साइड से उस पर रखनी है फ्रेंड। यहाँ पर आपको कुछ वैल्यू मिलनी चाहिए, जैसे कि मैं भी दिखाता हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड, इतनी वैल्यू यहाँ पे मिलनी चाहिए। 506 या 500 भी मिल सकती है या 5600 तक मिल सकती है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड। अगर इतनी वैल्यू मिल जाती है तो भी आपका हेड है वो बिल्कुल ठीक है फ्रेंड। इसी तरह फिर हम थर्ड लेग पे भी चेक करेंगे फ्रेंड। जो हमारी थर्ड लेग है वहाँ पर भी हमने चेक करना है। ये देखिए फ्रेंड, ये हमारी थर्ड लेग है। थर्ड लेग पे हमें इतनी वैल्यू मिलनी चाहिए। यहाँ पर वैल्यू 400 भी हो सकती है फ्रेंड, या फिर 450 भी हो सकती है। अगर आपको 400 से कम मिलती है वैल्यू तो भी आपने अपने हेड को यूज़ नहीं करना फ्रेंड। अगर यहाँ पर जीरो वैल्यू मिल जाती है या बीफ आ जाती है तो भी आपने अपने हेड को यूज़ नहीं करना है। अगर यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं आती है फ्रेंड, इसका मतलब आपका हेड है Short भी नहीं है, वो डेड है फ्रेंड। उसमें क्या होगा, कोई भी प्रिंट नहीं आएगा क्योंकि इसके अंदर सप्लाई ही नहीं जाएगी फ्रेंड। जो थर्ड लेग होती है वो हमारी पावर के लिए होती है, पॉजिटिव होती है।
तो इस बात का आपने ध्यान रखना है, अगर आपकी जो थर्ड है पिन है उस पर वैलो नहीं मिलती है तो आपका हेड है वो डैमेज है। जो हमारा Short Head होता है फ्रेंड वो आप इसी तरह से ही चेक कर सकते हो, या डैमेज हेड है वो भी आप इसी तरह से चेक कर सकते हो। आपने याद ध्यान रखना है यहाँ पर कोई भी वैलो नहीं मिलना चाहिए, इस साइड से फर्स्ट और इस साइड से फर्स्ट। अगर यहाँ पर कोई वैलो मिल जाती है तो आपका हेड है वो Short है। और आपने ध्यान देना फर्स्ट और सेकंड पे भी आपने कोई वैलो नहीं मिलनी चाहिए फ्रेंड। फर्स्ट और सेकंड पे अगर इस साइड से वैलो मिल जाती है तो भी आपका हेड है और Short है फ्रेंड। इस तरह करके आप अपने किसी भी हेड को चेक कर सकते हो फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का thanks.